हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 6 मार्च को, ठीक है, आप सभी का 6 मार्च को चित्रकला का पेपर है। ये 2024 का चित्रकला के एक प्रकार का एकदम वायरल पेपर है। तो इस पेपर को आप बोर्ड के एग्ज़ाम में जाने से पहले भी देख लेते हैं तो आपका मैक्सिमम सवाल इसी पेपर में से आने वाला है, ठीक है। तो आप इस पेपर को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। आप सभी को इसका चित्र के साथ में कि इसमें जो जितने भी प्रश्न पूछेंगे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में कैसे चित्र बनाना है, आप सभी को चित्र के माध्यम से सभी क्वेश्चन को बताने वाले हैं। यहाँ पे आप चित्र भी देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे पूरा चित्र देख लीजिए, आपको ये पूरा चित्र बताने वाले हैं, ठीक है। तो आपको इसीलिए बोल रहे हैं कि वीडियो की स्किप मत कीजिएगा, पूरा संपूर्ण पेपर आप जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए आपको चित्र, जो चित्रकला का पेपर होगा, इसमें जो इसके निर्देश होते हैं, इसको निर्देश को जानना आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। यहाँ पे जो पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहेगा और इसमें जो समय रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय रहता है। इसके कुछ यहाँ पे नोट दिए जाते हैं। देखिए इसमें क्या होता है कि पंद्रह मिनट संपूर्ण समय मिलेगा प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए, ठीक है। यहाँ पे उसके कुछ सामान्य निर्देश दिए जाते हैं, इस सामान्य निर्देश को थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। मुख्य पृष्ठ तथा इसमें रखे प्रत्येक उत्तर पत्र के दाहिने कोने पर अपना अनुक्रमांक, देखिए अनुक्रमांक अंकों तथा शब्दों में साफ साफ लिखना रहता है और केंद्र व्यवस्थापक के जो हस्ताक्षर है वो जरूर आप कराइएगा। तो ये मेन पॉइंट यहाँ पे था, आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे प्रश्न पत्र क, ख और ग तीन खंडों में विभक्त होगा, तीनों खंडों को हल करना आपको अनिवार्य होगा, ठीक है। खंड क में आलेखन कला, प्राविधिक कला के 20 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जिनमें से किसी एक 20 बहुविकल्पी प्रश्न को आपको करना रहेगा। उस ओ एम आर सीट पर ध्यान से आपको आंसर भरना रहेगा। ओ एम आर उत्तर पत्र पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटना नहीं है, न इरेजर न वाइटनर आदि शब्दों का प्रयोग उसमें करना नहीं है आपको। खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्र अथवा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक ही चित्र आपको करना जरूरी है। और खंड ग जो है स्मृति चित्र के प्रश्न जो है सभी छात्रों को करना अनिवार्य है, ठीक है। तो इसके जितने भी इंपॉर्टेंट निर्देश थे आप सभी को बता दिए। चलिए आपको प्रश्न बताते हैं। देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड का। देखिए जितने भी खंड कीजिएगा, यहाँ पे जितने भी निर्देश दिए रहेंगे पेपर में, उस निर्देश को हल करने से पहले आप एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। इस खंड में आलेखन अथवा प्राविधिक कला के प्रत्येक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न के उत्तर आपको देना जरूरी है। सेकंड है, आपके द्वारा जो आलेखन या प्राविधिक कला से जिस भाग का चयन किया गया हो उसके उत्तर ओ एम आर सीट पर आपको देना रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, आपको कला में कुछ बेसिक जो गलतियाँ आप करते हैं बोर्ड के एग्जाम में, वो गलतियाँ आपको नहीं करना है। आपसे कौन सी गलती हो सकती है इस पर आप सभी को वीडियो बना दिए हैं कि क्या लेके जाना है। अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप पेपर में जाने से पहले भी उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा कि कौन सी गलती कला में मैक्सिमम छात्र जो होते हैं कला में वो गलती करते हैं, जो गलतियां छात्र करते हैं वही गलती आपको बताए हैं, ठीक है। तो उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिएगा। अब देखिए आपके सामने आलेखन कला के पहले 20 बहुविकल्पी प्रश्न बताएंगे, फिर प्राविधिक कला के 20 बहुविकल्पी प्रश्न बताएंगे। आलेखन कला और प्राविधिक कला में से जो प्रश्न आपको आ रहा है उसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहेगा। देखिए यहाँ पे ए है, चलिए इसके सीधे सवाल को करते हैं ना। ये निर्देश के बारे में आप सभी को बता दिए हैं तो आपको बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे आपको प्रश्न बताते हैं। ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? तो आप सभी को ये प्रश्न यदि पहले वाला वीडियो देखे होंगे तो आप सभी को ये प्रश्न का आंसर पता होगा कि ओस्टवाल्ड में टोटल 8 रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपका अगला प्रश्न है कि कौन सा गर्म रंग होता है? तो आप सभी को गर्म रंग और ठंडा रंग बार बार बताए हैं। तो गर्म रंग जो होता है आपका लाल होता है, इसे याद रखिएगा। इसके साथ में आप ठंडा रंग भी याद रखिएगा, ठंडा रंग जो होता है आपका हरा होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है? देखिए द्वितीय रंग जो होता है आपका नारंगी होता है, यानी कि दो रंगों को मिलाने से जो नया रंग बनता है वह द्वितीय रंग कहलाता है। द्वितीय रंगों की संख्या टोटल 3 होता है। यहाँ पे लाल, पीला और नीला ये जो होता है प्राथमिक रंग होते हैं और प्राथमिक रंगों की संख्या भी आपका कितना होता है, 3 ही होता है, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का जो सवाल है कि प्राथमिक रंग कितने होते हैं, तभी बताएं प्राथमिक रंगों की संख्या टोटल 3 होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए पांचवा नंबर का, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो आप सभी को कई बार ये प्रश्न बता चुके हैं कि इंद्रधनुष में जो होते हैं टोटल 7 रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसके अलावा आप ओस्टवाल्ड में याद रखिएगा कि ओस्टवाल्ड में टोटल 8 रंग होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए छठा नंबर का कि निम्न में से कौन से तटस्थ रंग कहलाते हैं? तो तटस्थ रंग जो होते हैं आपका काला और सफ़ेद जो होता है तटस्थ रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके साथ में याद रखिएगा कि तटस्थ रंगों की संख्या कितनी होती है? तो तटस्थ रंगों की संख्या होता है टोटल 2, जो कि आपका सफ़ेद और काला ही होता है। अगला प्रश्न देखिए सातवां नंबर का, निम्न में से ठंडा रंग कौन सा होता है? तो आप सभी को अभी बताएंगे ठंडा रंग कौन सा होता है, तो हरा होता है। हरा रंग क्या होता है आपका, एक ठंडा रंग के अंतर्गत आता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न आपका है, ठीक है, कि कौन से रंगों का माध्यम सबसे अधिक पारदर्शी होता है। देखिए फ्रेंड्स, कितने लोगों का कमेंट था कि आपका पारदर्शी माध्यम जो होता है आपका आयल होता है। आपकी बात सही है। देखिए आप सभी को यहीं पे क्लियर कर देते हैं, गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको पारदर्शी माध्यम में जल रंग भी मिलेगा और आयल रंग भी मिलेगा। यानी कि आयल कलर जो होता है पारदर्शी होता है और जल रंग भी होता है। लेकिन हमने बहुत आप लोगों को सर्च किया कि जैसे किताब में भी पढ़े हैं, किताब में भी आपका क्या दिया है कि सबसे अधिक पारदर्शी जो माध्यम है आपका जल रंग को ही दिया है, तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन इसका सही होगा। आपको इन दोनों में से जो मारना होगा मार मारिएगा, आपको दोनों ही आपका क्या होता है कि पारदर्शी होता है। लेकिन इसमें आयल और जल में देखा जाए तो सबसे अधिक जो आपके बुक में दिया है, बुक के अकॉर्डिंग आपको बता रहे हैं जल रंग है। लेकिन आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको गूगल पे आयल मिलेगा। तो आपको दोनों प्रश्नों को यहाँ पे क्लियर कर दे रहे हैं, जो आपको लगाना होगा अपने अकॉर्डिंग लगा लीजिएगा। गूगल के हिसाब से आयल है और जो बुक है मेरे पास उस बुक के अकॉर्डिंग आपका जल रंग दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों प्रश्नों का आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया, इसलिए कि बहुत ज़्यादा इस पर इस क्वेश्चन पर कमेंट आया था कि सर आप गलत बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं। तो अब गूगल पे हमने सर्च किया तो आयल रंग दिया था और बुक में जो हम देखे तो वहाँ पे जल रंग दिया था, वाटर कलर, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी को दोनों प्रश्नों के बारे में बता दिए, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न आपका है कि किस नंबर की पेंसिल से लाइन डार्क खींची जाती है। देखिए डार्क जो खींचा जाता है यहाँ पे आप क्लियर अपने कंसेप्ट को क्लियर कीजिएगा। देखिए बी मतलब होता है ब्लैक, और बी से याद रखिएगा कि जितना बी की संख्या अधिक होगा उससे उतना ही डार्क खींचा जाता है लाइन। यानी कि यहाँ पे संख्या जितने, जैसे टू बी और फोर बी में पूछेंगे कि सबसे डार्क खींचे किससे लाइन खींचा जाएगा, तो आप फोर बी से बताइएगा, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन देखिए, ऑप्शन के अकॉर्डिंग बी देखेंगे तो यहाँ पर टू बी सिर्फ एक ही दिया है, तो यहाँ पर तो सही जवाब डी होगा। लेकिन आपका ऑप्शन में फोर बी रहता या फाइव बी रहता तो फाइव बी रहता तो आपका क्या होता है, फाइव बी मतलब होता है। यानी कि बी की संख्या जितने अधिक होगा उससे उतने ही अधिक गहरी रेखा खींची जाती है। इस बस कंसेप्ट को आप क्लियर रखिएगा। दसवां नंबर, लाल में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनता है, ये आपको बताना है, ठीक है। ऐसे प्रश्नों का आप जरूर याद रखिएगा कि लाल में यदि आप नीला रंग मिलाते हैं तो आपका बैगनी रंग बनता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर का, पीला में यदि नीला रंग मिलाते हैं, यदि पीला और नीला आपस में मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनेगा, तो वो बनता है आपका हरा रंग। और हरा रंग कौन सा रंग है, तो हरा रंग द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। तो पीला और नीला रंग मिलाने से आपका हरा रंग बनता है, ठीक है। इस प्रश्न को भी आप क्लियर रखिएगा अपना। अगला देखिए बारह नंबर का कि तटस्थ रंग कितने होते हैं, तो अभी आप सभी को बता चुके हैं तटस्थ रंगों की संख्या टोटल दो होता है, जिसमें काला और सफ़ेद आता है, ठीक है। इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा।
देखिए तेरह नंबर का कि किस नंबर के ब्रश की बारीक लाइन बनाई जाती है। तो देखिए जो संख्या जितनी ही कम होगी, जिस ब्रश की संख्या जितनी ही कम होगी उससे उतना ही बारीक लाइन खींचा जाता है। जैसे इसमें छः चार जीरो दो में देखेंगे जीरो सबसे छोटी है, जीरो जीरो जो होगा आपका जीरो ब्रश होगा उससे सबसे बारीक लाइन खींचा जाएगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए चौदह नंबर का, बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है। तो यहाँ पे याद रखिएगा बिना ब्रश यानी ब्रश का प्रयोग नहीं करना, यानी बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाए लगा सकते हैं, तो वो होता है पेस्टल कलर। पेस्टल कलर को आप कागज़ के माध्यम से भी आप रंग लगा सकते हैं। तो बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जा सकता है, तो वो होता है पेस्टल कलर। अगला देखिए पंद्रह नंबर का, द्वितीय रंग कितने होते हैं, तो द्वितीय रंगों की संख्या होता है तीन। यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, बी वाला ऑप्शन। अगला देखिए सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है, तो सफ़ेद का विरोधी रंग होता है आपका काला। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सत्रह नंबर का देखिए कि कला शब्द किस भाषा का है, तो कला सब संस्कृति भाषा का है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अट्ठारह देखिए निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग है, तो प्राथमिक रंग के अंतर्गत जो रंग आता है आपका आएगा लाल हो जाएगा, जबकि यहाँ पे हरा हुआ, नारंगी हुआ और बैगनी हुआ, ये द्वितीय रंग आपके होते हैं। जबकि आपका जो प्राथमिक रंग होता है पा नीला, देखिए पा मतलब पीला याद रखिएगा, नी से नीला और ला से लाल, तो ये पा नीला से याद रखते हैं प्राथमिक रंगों की संख्या। प्राथमिक रंगों की संख्या टोटल कितने होते हैं, तो तीन होते हैं, याद रखिएगा। उन्नीस नंबर का देखिए किस नंबर की पेंसिल से खींची गई लाइन सबसे हल्की होती है। देखिए आपकी संख्या एच, एच मतलब होता है हार्ड, हार्ड एच से जो एच पेंसिल जिसके साथ में होगा वो उससे सबसे हल्की रेखाएं खींची जाती है। इसमें इसकी संख्या जितनी ही अधिक होगी उससे उतना ही हल्का रेखा खींचा जा सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन में देखें, जैसे आपको बता देते हैं कि टू एच और फोर एच में पूछेंगे किससे हल्की रेखा हम खींच सकते हैं, तो फोर एच से। यहाँ पे जितनी संख्या अधिक होगी उससे उतना ही हल्की रेखाएँ खींची जा सकती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखेंगे तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा। सिर्फ टू एच दिया है, इसके अलावा अब तो कोई दिया नहीं है, तो टू एच हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए बीस नंबर का, लाल में हरा रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है, तो देखिए लाल में जब हरा रंग मिलाएंगे तो आपका पीला रंग बनता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको प्राविधिक कला के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देते हैं, जिसको प्राविधिक कला का बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन करना होगा तो प्राविधिक कला को आप टिक मारिएगा ओ एम आर सीट पे, ठीक है। इस गलती को मत कीजिएगा। देखिए आपसे चित्रकला में बहुत सी गलतियाँ, छोटी-छोटी गलतियाँ होती हैं जिससे आपका कॉपी चेक नहीं होता है। तो कौन सी गलतियाँ आप करते हैं बोर्ड के एग्जाम में, अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट से उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिए, ठीक है।
अब देखिए आपके सामने पहला नंबर का है कि वृत्त का आकार कैसा होता है। तो वृत्त का आकार देखिए, यह है आपका वृत्त, जबकि यह है त्रिभुज, यह है वर्ग, यह है आपका, देखिए यह भी आपका उल्टा में त्रिभुज ही बनाया गया है, ठीक है। देखिए दूसरा नंबर का, निम्न में से कौन सा आकार त्रिभुज के आकार का है? तो ये होता है आपका त्रिभुज, ठीक है, इसमें तो ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। तीसरा नंबर देखिए, संपूर्ण कोण क्या होता है? तो संपूर्ण कोण जो होता है आपका 360 अंश को होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। संपूर्ण कोण का मतलब होता है जैसे आप एक बिंदु पर रख एक चक्कर लगाते हैं तो यहाँ पे 360 अंश का कोण बनता है, इसे ही बोलते हैं संपूर्ण कोण, ठीक है। अगला देख लीजिए चौथा नंबर का, निम्न में से कौन सा आकार आयत है? तो ये है आपका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आकार क्या है आपका आयत, जबकि ये एक वर्ग है, ये वृत्त है और ये एक त्रिभुज है। अगला देखिए पांचवा नंबर का, वर्ग के प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो वर्ग का जो प्रत्येक कोण होता है आपका नब्बे अंश का होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, वर्ग की चारों भुजाओं की नाप क्या होती है? तो वर्ग की जो चारों भुजाएं होती है आपस में बराबर होती है, ये सभी को पता होगा। तो चारों भुजाएं बराबर होती है, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सातवां नंबर का, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो ये तो आप सभी को पता है कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आठवां नंबर का कि एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? तो एक मीटर में होता है दस डेसीमीटर। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नौ नंबर का देखिए कि 180 अंश के कोण को क्या कहा जाता है? तो 180 अंश का जो कोण होता है उसे एक सरल रेखा कोण कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। कौन से नंबर की पेंसिल से खींची गई रेखाएँ हल्की होती है? तो अभी आप सभी को बताएँ कि जिसकी संख्या एच में जितनी अधिक होगी उससे उतना ही हल्की रेखा खींच सकते हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। रेखा किसे कहते हैं? तो दो बिंदु जैसे रहता है तो दो बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? रेखा कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो बिंदु के बीच की दूरी क्या कहलाती है? रेखा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला देखिए, यदि एक अर्धवृत्त में एक कोण यदि नब्बे अंश का हो तो दूसरा कोण कितने अंश का होगा? देखिए एक अर्धवृत्त जो होता है उसमें कितने अंश का कोण टोटल बनता है? 180 अंश। उसमें से एक कोण नब्बे अंश है तो दूसरा कोण क्या होगा? तो 180 अंश में से नब्बे घटा दीजिए, कितना आएगा? नब्बे। दूसरा कोण भी क्या होगा आपका? नब्बे अंश का होगा। सिंपल सा सवाल, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए तेरह नंबर का कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो जो समबाहु त्रिभुज होता है उसका प्रत्येक कोण आपका साठ अंश को होता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक भुजा आपस में बराबर होता है और प्रत्येक कोण साठ साठ अंश का होता है। इस चीज को ध्यान में रखिएगा।
अगला देखिए चौदह नंबर का कि किस नंबर की पेंसिल से खींची गई रेखा डार्क होती है, तो ये तो अभी आपको समझाया, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए पंद्रह नंबर के क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा, अगर साठ अंश के कोण में एक कोण यदि तीस अंश दिया है तो दूसरा कोण कितना होगा, तभी समझाए। देखिए एक कोण साठ अंश है, मतलब पूरा कोण साठ है, उसमें से एक कोण तीस दिया है तो इसमें से साठ में से तीस घटा लीजिए, कितना होगा तीस अंश, और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है आपका। दो समांतर रेखा किसे कहते हैं? समांतर रेखा जैसे ये दो समांतर रेखाएं हैं तो दो समांतर रेखा के बीच की दूरी बराबर होता है और एक दूसरे के कहीं प्रतिच्छेद नहीं करता है। दो सीधी रेखाएं आपस में ना मिले तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑप्शन और पढ़ सकते हैं कि दो सीधी रेखाएं आपस में मिलती है, ये तो गलत है। सीधी रेखा होती है, मान लीजिए सही है, सीधी रेखा तो होती है, लेकिन दो सीधी रेखाएं आपस में ना मिले, ठीक है, टेढ़ी मेढ़ी रेखा होती है, ये ऑप्शन तो इस, इसी तरह नहीं होगा। अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर का कि एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर होते हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला अट्ठारह नंबर का देखिए, समकोण कितने अंश का होता है, तो समकोण आपका नब्बे अंश का होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर का देखिए, यदि एक वृत्त में एक कोण 120 अंश का है तो दूसरा कोण कितना होगा, तो देखिए एक वृत्त है, वृत्त में जब एक चक्कर लगाएंगे तो कितने अंश का टोटल बनता है 360, उसमें से एक कोण दिया 120, तो 360 में से 120 घटा लीजिए, देखिए जीरो होगा, चार होगा, दो, यानी कि कितने अंश का कोण बनेगा टोटल 240 अंश का। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। मापनी में पहले बाएं भाग पर लिखा जाता है, जैसे आपका ए स्केल होता है तो इसके सबसे पहले बाएं भाग पर क्या होता है, जीरो होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके प्राविधिक कला के चाहे आपके आलेखन कला के थे, वो सभी प्रश्न आपको बता चुके हैं। देखिए अब खंड ख के जो आपके प्रश्न हैं, देखिए यहाँ पे निर्देश दिया है, इस निर्देश को जरूर पढ़ लीजिएगा। प्राकृतिक दृश्य और आलेखन या प्राविधिक कला, इन तीनों में से कोई एक ही प्रश्न करना है, प्रत्येक तीस नंबर का। जैसे प्राकृतिक दृश्य करेंगे तो तीस नंबर मिलेगा आपको, या आप आलेखन करेंगे तब तीस मिलेगा, या इसमें से ये करेंगे। कहने का मतलब कि इन तीनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना है। सभी तीनों प्रश्नों का आंसर आपको बता देते हैं। देखिए प्राकृतिक दृश्य जो चित्रण होता है, इसमें पहला ए वाला भाग जो है, दिए गए ड्राइंग शीट पर 22 सेंटीमीटर गुणे 18 सेंटीमीटर के आयत में एक उषाकालीन ग्रामीण दृश्य चित्रण कीजिए। आपके चित्रण में जैसे झोपड़ी होना चाहिए, पीछे जो होता है झोपड़ी के पीछे छोटे बड़े पेड़ होना चाहिए, आकाश में पक्षी उड़ते हुए दिखाना है, पेड़ों के पीछे उगता सूर्य आपको दिखाना है, और प्रातःकालीन, ठीक है, आनंद लेने, यहाँ पे क्या है, प्रातःकालीन समय जो है आनंद लेने नदी के ओर जाने एक व्यक्ति को दिखाना है। चित्रांकन में जल रंग तथा या पेस्टल कलर का प्रयोग करना है। चित्रांकन करते समय निम्नलिखित बातों का भी ध्यान देना है। तो देखिए आपको सही संरचना परिप्रेक्ष्य बनाएंगे तो 10 नंबर, संयोजन सही है, सुसंगत रंगों का चयन आप सही से करते हैं, आकर्षण सामान्य प्रभाव दिखाते हैं तो टोटल 30 नंबर इस प्रश्न में मिलेगा। देखिए इन सब का बस मतलब यही है कि स्वच्छ सुंदर बनाना चाहिए और वो चित्र जो होता है मतलब आकर्षित होना चाहिए। तो चलिए आपको ये चित्र दिखाते हैं आपको। देखिए इस प्रकार से आप क्या कीजिएगा, चित्र स्वच्छ बनाएगा। देखिए यहाँ झोपड़ियाँ बना दीजिएगा, झोपड़ी के पीछे छोटा और बड़ा खूब पेड़ बना दीजिएगा और सुबह का समय बनाइएगा और सूर्य उगते हुए इस प्रकार से दिखाइएगा। यहाँ पे पंछी बना दीजिएगा, इसलिए कि पक्षी भी कहा बनाने के लिए। नदी की ओर जाते हुए एक व्यक्ति को दिखाना है और यहाँ पे झोपड़ी बना देना है। आपका ये जो लंबाई होना चाहिए टोटल 22 सेंटीमीटर का और ये चौड़ाई होना चाहिए आपका 18 सेंटीमीटर का। इसके अंतर्गत आपको बनाना है जितना चीज़ उसमें, जैसे झोपड़ी का दिया, झोपड़ी के पीछे पेड़ का दिया छोटे बड़े, फिर सूर्य को उगते हुए दिखाना है। फिर इसमें आपको रंग का जो संयोजन है बहुत अच्छे तरीका से करना पड़ता है। तो यहाँ पे रंगों का संयोजन देख लीजिए, घास फूस है तो हरा रंग दिखा दिए, सूर्य उग रहा है तो हल्का सा लाल, यहाँ पीलापन दिखा दीजिए, पक्षी उड़ रही हैं। फिर यहाँ पे आकाश को आप दिखा सकते हैं इस तरह, ठीक है, पेड़ पौधा को हरा में दिखा दीजिए और नदी यहाँ पे नीला कलर का दिखा दीजिए। तो इस प्रकार से आपके इस पूरे चित्र को बनाना रहेगा। तो जो यहाँ पे चित्र दिखा रहे हैं इस चित्र को देख लीजिए, आपको ये बनाना है तो बनाइए, या इसके अलावा आपको अथवा में भी सवाल देता है उस सवाल को भी आपको दिखाते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे अथवा मतलब अथवा में दिया, ऊपर वाला प्रश्न आ रहा तो कीजिएगा, अन्यथा आप नीचे के प्रश्न को देख लीजिए, आलेखन वाला दिया है, इस प्रश्न को भी करेंगे तब भी आपको तीसरे नंबर मिलेगा। देखिए बी है, दिए गए ड्राइंग शीट पर 16 गुणे बारह सेंटीमीटर के आयत में फर्श के माध्यम मध्य भाग के लिए कमल के, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, कमल के पुष्प, पत्तियों, कलियों और मछली की सहायता से एक अलंकारित आलेखन की रचना कीजिए। आलेखन में किन्हीं तीन रंगों का प्रयोग कीजिए। ट्रेसिंग करना मना है। आलेखन में निम्नलिखित बिंदुओं पर विशेष ध्यान दीजिए। इकाई की मौलिकता, लयात्मकता, ठीक है, इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए बनाना रहता है। देखिए आपको क्या करना है, किस तरह कमल का फूल बनाना है। कमल के फूल के साथ साथ इसमें एक मछली भी होना चाहिए, इसलिए कि आपको सवाल जो प्रश्न पूछा गया उसमें मछली का जिक्र किया गया, इसलिए उसमें मछली भी होना चाहिए। और यहाँ पे इसमें क्या होता है, कलियाँ निकली होनी चाहिए। और इस तरह बनाने के बाद यहाँ से आप क्या करेंगे, रंगों का संयोजन भी खूब अच्छे प्रकार से करना है। देखिए कैसे रंगों का संयोजन किया है और कितना देखने में सुंदर लग रहा है। तो इस तरह बोर्ड के एग्जाम में इसको बनाना पड़ेगा। और ये आयत में कहेगा तो आपको आयत में बनाना पड़ेगा, वृत्त में कहेगा तो इसी चित्र को आपको वृत्त में बनाना पड़ेगा, वर्ग में कहेगा तो वर्ग में। तो आप सवाल पढ़ते समय थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि वर्ग का नाम लिया है कि वृत्त का लिया है, ठीक है।
जो आकृति देगा उसी आकृति में इस चित्र को बनाना पड़ता है। तो देख लीजिए कैसे बनाना है। इसके जो कलियां निकला है हरा से ये बनाया पत्ती को, फिर यहाँ पे कमल के फूल को देख लीजिए किस रंग का प्रयोग किया गया है। तो ऐसे आप सुंदर बनाइएगा। और मछली का देख लीजिए, तो इस प्रकार से मछली भी बनाना रहेगा और साथ में इसको क्या कमल का फूल भी आपको साथ में बनाना रहेगा। तो ये पूरे चित्र को देख लीजिए, आप इसी का प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए अगला आपका अथवा में फिर दिया है, आप वो दोनों प्रश्न नहीं आ रहा है तो आप प्राविधिक कला के यदि प्रश्न आपको आता है तो प्राविधिक कला के कर सकते हैं। देखिए इसमें क्या है सूचना, निम्नलिखित पांच प्रश्नों में से किन्हीं तीन के उत्तर आपको देना रहता है। प्रत्येक प्रश्न के अंक उसके सामने लिखे हैं। प्रत्येक उत्तर की रचना में निर्दिष्ट रेखाएं, रचनात्मक रेखाएं एवं अभिष्ट रेखाएं स्पष्ट हो। रचना की रचना की रचनात्मक रेखाओं को न मिटाएं। रफ कार्य श्वेत फुल स्केप पेपर पर कीजिए। इसे भी अपने उत्तर पत्र के साथ संलग्न करना रहता है। इसमें टोटल पांच प्रश्न देंगे, पांच में से आपको केवल केवल तीन प्रश्न ही करना रहता है। आपको पांचों प्रश्न को बता देते हैं, आप यदि करना चाहें तो इस प्रश्न को कर सकते हैं। इसमें आपको पेंसिल के माध्यम से करना रहता है। देखिए एक त्रिभुज क ख ग की रचना कीजिए जिसका परिमाप 12 सेंटीमीटर हो तथा भुजाओं की अनुपात तीन, चार और पाँच के अनुपात में रहना चाहिए। अगला देखिए कि एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर है। त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर एक आयत की रचना साथ में करना रहेगा आपको। अगला कि छः सेंटीमीटर भुजा के वर्ग में एक ज्यामितीय आलेखन की रचना कीजिए जो कि त्रिभुज, वर्ग और रेखाओं पर आधारित होना चाहिए। अगला देख लीजिए, दो समान वृत्तों क ख की तिर्यक स्पर्श रेखाएं खींचिए जिनकी त्रिज्याएं तीन सेंटीमीटर हो और उनके केंद्रों के बीच की दूरी सात सेंटीमीटर रखना है आपको। अगला प्रश्न देख लीजिए कि एक आयत अ ब स द की रचना कीजिए जिसका क्षेत्रफल पंद्रह वर्ग सेंटीमीटर हो। इस आयत के क्षेत्रफल के बराबर एक वर्ग की रचना साथ में करना रहता है। टोटल पांच प्रश्न में से तीन प्रश्न का ही आंसर आपको देना रहे। तो यहाँ पे तीन आपको बताया गया है, प्राविधिक कला, प्राकृतिक दृश्य, आलेखन। तो तीनों में से जो आपको आता हो वो अच्छे से बोर्ड के एग्जाम में कीजिएगा। यहाँ से प्रारंभ होता है खंड ग, जिसमें स्मृति चित्र है, ये प्रत्येक छात्र को करना अनिवार्य है। इसमें दो खंड हो गए, क और ख दो भागों में बंटता होगा। प्रत्येक भाग से आपको एक एक प्रश्न करना रहता है। प्रत्येक प्रश्न दस दस नंबर का रहेगा, ठीक है, आप यहीं पे समझ लीजिए। जैसे देखिए यहाँ पे क है, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्र पेंसिल के माध्यम से बनाइए। चित्र की माप पंद्रह सेंटीमीटर से आपको कम नहीं रखना है। देखिए रेखा स्पष्ट होना चाहिए, आकृतिक अनुरूपता होना चाहिए। आपको सिर्फ इस क्वेश्चन में, सिर्फ स्मृति चित्र में सिर्फ केवल और केवल पेंसिल के माध्यम से ही बनाना रहता है, इसमें जल रंगों का प्रयोग नहीं करना रहता है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, गुलदस्ता बनाइए, गोददानी बनाइए, राकेट एवं शटल काक बनाइए, ठीक है। तीन तीनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना रहेगा।
देखिए ये आपके सामने गुलदस्ता है। इस प्रकार से बनाने के बाद इसमें से फूल कलियां निकालते हुए सिर्फ पेंसिल का प्रयोग करते हुए इस गुलदस्ता को इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में बना दीजिएगा। आपको पूरा एकदम सुंदर बनाते हैं तो पूरा दस नंबर का इस प्रश्न पे मिलेगा। तो आप इस गुलदस्ता को देख लीजिए कि कैसे ये गुलदस्ता बनाया गया है। इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आपको गुलदस्ता बनाना पड़ेगा। देखिए गुलदस्ता आप देखे होंगे, इसमें से क्या होता है कि आपका फूल होता है तो आप फूल इसमें गुलाब का फूल या जो फूल आप बना सकते हैं उसमें आप फूल बना सकते हैं। गुलदस्ता बनाना रहेगा तो इस प्रकार से आप गुलदस्ता को बोर्ड के एग्जाम में बनाइएगा, ठीक है। देखिए आपका अगला प्रश्न है, इसमें भी क्या करना है कि पंद्रह सेंटीमीटर में आप पेंसिल की सहायता से चित्र बनाना है। जैसे दो टमाटर बना दीजिए या बैगन बना दीजिए या केतली बना दीजिए। तो इन तीनों प्रश्नों में से सिर्फ एक ही प्रश्न आपको करना रहेगा, ये दस नंबर का आपका रहता है, ठीक है। देखिए बोर्ड के एग्जाम में आप इस प्रकार से बैगन बना सकते हैं। बैगन दिया है तो बैगन आप बनाएंगे तो जैसे यहाँ पे बनाया गया सिर्फ केवल और केवल पेंसिल का प्रयोग कीजिएगा। देखिए कैसे कितना सुंदर बनाया गया है। तीस बैगन का चित्र आप बोर्ड के एग्जाम बनाया गया। ये बैगन के चित्र यदि आप बनाते हैं और पेंसिल से थोड़ा सा ऐसे कालापन कर दीजिएगा, जिससे आपको बोर्ड के एग्जाम इस पर दस नंबर मिलेगा। और इसकी जो लंबाई लंबाई होगा ये पूरा पंद्रह सेंटीमीटर ऊंचाई इसका रखिएगा, कम से कम पंद्रह सेंटीमीटर से अधिक हो लेकिन पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो इस प्रकार से आपको चित्रों का प्रैक्टिस करना और चित्रों का प्रैक्टिस करके आप बोर्ड के एग्जाम में चले जाइए। तो देखिए जितने भी यहाँ पे आपको जैसे दो टमाटर बैगन और केतली बनाए तो दो टमाटर बैगन और केतली का चित्र देख लीजिए। इसके पहले वाले एक पेपर कराए थे उसमें भी आपको चित्र बताएं, उनमें से जो चित्र है आप जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए। जैसे आम का प्रैक्टिस कर लीजिए, अमरूद का प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है, और कप प्लेट का प्रैक्टिस कर लीजिए। ये सभी हर साल बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।